क्या आपको पता है कि शहद कभी खराब नहीं होता? आर्कियोलॉजिस्ट्स को इजिप्शियन टूम से तीन हज़ार साल पुराना शहद का पॉट मिला था, जो आज भी खाया जा सकता है। अब यह खराब क्यों नहीं होता? बता रहा हूँ, पहले चैनल सब्सक्राइब करो। कर लिया? चलो ठीक है। देखो, पहला रीजन तो यह है कि इसमें पानी नहीं होता, और आपको पता ही होगा कि किसी भी फंगस या बैक्टीरिया को पनपने के लिए मॉइस्चराइजर तो चाहिए होता है। और शहद का पीएच लेवल होता है तीन से चार के बीच में, बैक्टीरिया इस पीएच लेवल पर सर्वाइव नहीं कर पाते। अगला रीजन यह है कि मधुमक्खियाँ शहद को मैन्युफैक्चरिंग करते टाइम इसमें एक ग्लूकोज ऑक्सीडेस नाम का एंजाइम मिक्स कर देती हैं। इससे होता क्या है कि जब कभी भी शहद मॉइस्चराइजर के संपर्क में आता है तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड बनने लगता है और हाइड्रोजन पेरोक्साइड एक तरह का एंटीबैक्टीरियल का काम करता है। इसमें पॉलीफिनोल्स भी पाया जाता है जो कि एक और एंटीबैक्टीरियल होता है। अब ये तो था इसके खराब ना होने का सीक्रेट। इसके अलावा अलग अलग कल्चर्स में शहद से रिलेटेड सिग्निफिकेंस देखने को मिलता है। एंशंट ग्रीक रिलीजन में सबसे प्रमुख गॉड ज़्यूस का पसंदीदा फ़ूड शहद हुआ करता था। यहूदी धर्म की किताब हीब्रू बाइबल में land of milk and honey का सोलह बार ज़िक्र किया गया है। मुस्लिम धर्म की किताब कुरान में पूरा एक चैप्टर सुरह अन नहल मधुमक्खियों और शहद के बारे में लिखा है। क्रिश्चियनिटी में honey को स्पिरिचुअल परफेक्शन के सिंबल की तरह दिखाया गया है। हिंदुइज्म में पंचामृत में से एक अमृत मधु यानी शहद को बताया गया है। वेदों में इसके मेडिकल और हेल्थ संबंधी फ़ायदे लिखे हुए हैं और एक रिचुअल होती है मधु अभिषेक, जिसमें मूर्तियों पर शहद का अभिषेक किया जाता है। बुद्धिज्म में मान्यता है कि जब गौतम बुद्ध जंगल में थे, तब एक बंदर ने उन्हें खाने के लिए शहद लाकर दिया था। इस एक्ट को याद करते हुए एक फेस्टिवल मधु पूर्णिमा मनाया जाता है। इसमें मंक्स को शहद गिफ्ट किया जाता है।